Hey foodies, welcome back to my channel. और आज मैं आपके लिए लाई हूँ मज़ेदार सी डोसे की recipe, जिसमें दाल चावल भिगाने का तो बिल्कुल झंझट ही नहीं, आप सीधे घोलो और फटाफट से इसका dosa बना लो। चलिए शुरू करते हैं फिर। सबसे पहले हम कढ़ाई में ले लेंगे एक छोटा चम्मच तेल का, साथ में उसमें डालेंगे जीरा, साथ में हम उसमें डालेंगे कुछ कलियाँ लहसुन की, और यहाँ पर लिया है मैंने एक पिंच हींग और कुछ मैंने यहाँ पर ली है सूखी लाल मिर्च। आप इनकी जगह पर हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं है। इसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिए हैं तीन से चार टमाटर रफली कटे हुए, तो वो भी हम इसमें डाल देंगे। टमाटर जो है ना वो अच्छे से पके हुए होने चाहिए, मतलब मेरा मतलब लाल होने चाहिए। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक, और खट्टे के लिए मैंने यहाँ पर इमली डाली, आप चाहें तो लास्ट में इसमें नींबू भी डाल सकते हैं। तो बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके हमें इसे कवर करके दो से तीन मिनट पका लेना है। वो इसलिए क्योंकि टमाटर जो है ना वो थोड़े से गल जाए और जो इनका कच्चापन है ना वो भी चला जाए। तो दो से तीन मिनट हो चुके हैं और टमाटर जो है यहाँ पर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। बस इसे हमें अब निकाल लेना है और अच्छे से हमें इसे ठंडा कर लेना है। उसके बाद हम इसे डाल देंगे मिक्सर जार में। टमाटर की ये जो चटनी है ना बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। आप इसे डोसे के साथ ही नहीं पराठे के साथ भी बनाकर खा सकते हैं। तो बस इसके बाद मैं यहाँ पे ले लूँगी एक मिक्सिंग बोल, उसमें डालेंगे हम एक कप भर के चावल का आटा। तो यहाँ पे इस कप से, जिस कप से आप चावल का आटा ले रहे हैं ना उसी कप से आपको ढाई कप पानी लेना है। तो ये रेशो जो है ना वो आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पर मैंने ढाई कप पानी लिया है और वो हम धीरे धीरे करके चावल के आटे में डालेंगे। तो एक साथ हमें जो है ना पानी पूरा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है और इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। देख सकते हैं आप कि ये कितना पतला घोल बन के तैयार हुआ है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे किसा हुआ गाजर, साथ में डालेंगे हम बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च डालेंगे और यहाँ पे डालेंगे फ्रेश हरा धनिया। सारी चीज़ों को हमें यहाँ पर कर लेना है अच्छे से मिक्स। इसके बाद मैं इसमें डालूंगी एक पिंच हींग, साथ में हम ब्लैक पेपर पाउडर डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे, चिली फ्लेक्स डालेंगे। अब मसालों को और वेजिटेबल्स को हम एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पे ले लिया है एक नॉन स्टिक की पैन, ऊपर से मैंने उसमें अच्छे से ऑयल ग्रीस कर दिया है। तो मैंने यहाँ पे ऑयल डाला नहीं है, सिर्फ इसमें ग्रीस किया है। पैन को पहले हम अच्छे से गर्म कर लेंगे, उसके बाद जो है ना हम इस तरह से बैटर को छिड़क देंगे। तो इतने से बैटर में ना इतने सारे डोसे बनकर तैयार होते हैं, आप बिलीव नहीं करेंगे। और जब आपके पास टाइम ना हो आप फटाफट से इसे घोलो और फटाफट से डोसे बना लो। खाने में तो आप पूछिए मत ये कितने ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप इसमें इस आलू की स्टफिंग भी भर सकते हैं। मैंने इसलिए नहीं भरी क्योंकि वीडियो जो है ना वो ज़्यादा लंबी हो जाती, तो इसलिए मैंने इसे प्लेन ही रखा है। सबसे अच्छी बात है कि ये बहुत कम टाइम में बनकर तैयार होते हैं और जब आपका dosa खाने का मन करे ना, आप फटाफट से चावल के आटे को घोलो और फटाफट से डोसे बना लो। तो ट्राई तो बनता है। recipe अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching. Happy cooking.